हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं Quadrilateral. एंड Quadrilateral में हम सीखेंगे कि किस तरीके से Quadrilateral से जुड़े हुए क्वेश्चंस हम इजी वे में कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस एक्सरसाइज यानी कि ट्वेल्व ए को करने से पहले आपको कुछ चीज़ें मालूम होनी ज़रूरी हैं, जैसे कि आपका linear angle क्या होता है एंड आपका ट्रायंगल में जो एंगल्स होते हैं उनका सम क्या होता है, तो ये चीज़ें मालूम होनी ज़रूरी है। आ, तो सबसे पहले हम बात करते हैं linear angle क्या होता है। दरअसल अगर हम बात करें कि एक आपकी एक ही पॉइंट पर जब एक से ज़्यादा एंगल्स होते हैं ना, सो उन्हें हम linear angles कहते हैं। जैसे अगर ये बात करें तो अगर आप नोटिस करेंगे कि ये जो एंगल्स हैं आपके एक ही पॉइंट पर हैं, है ना। एक एंगल ये हो गया, एंगल टू ये हो गया और एंगल थ्री ये हो गया। सो, इन्हें हम linear angles कहते हैं कि चलो अब दूसरी खास बात इनके बारे में ये है कि इनका जो सम होगा, जो linear angles का सम होगा वो 180 डिग्री के इक्वल होगा। ये चीज आपको याद रखनी है। तो हम कह सकते हैं angle one plus angle two plus angle three is equal to 180 degree. और दूसरी चीज अगर मान लेते हैं यहाँ पर एक ही दो ही एंगल होते, सो उस वक्त भी आपको याद रखना है कि इन दोनों का एंगल का सम आपका 180 डिग्री होगा। इससे फर्क नहीं पड़ रहा है कि linear angles कितने हैं, भले ही तीन हो, चार हो, पांच हो, फर्क नहीं पड़ेगा आपके, बट जो टोटल सम होगा एंगल का वो आपका 180 डिग्री ही रहेगा। ये चीज आपको याद रखनी है। क्या याद रखना है कि sum of linear angles is 180 degree. ठीक है, क्या लिखना है, sum of linear angle 180 degree के इक्वल होता है। ठीक है, दूसरी बात कर लेते हैं ट्रायंगल की। तो ट्रायंगल्स के ये चीज तो मोस्ट ऑफ द सभी को मालूम ही होगी, पर फिर भी मैं बता दे रहा हूँ कि जो ट्रायंगल होता है उसमें तीन एंगल्स होते हैं। इसको मान लेते हैं वन, ये टू और ये थ्री। तो ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री होता है। ये प्रॉपर्टीज हम अभी यूज करेंगे, इसलिए ये चीज आपको नोट डाउन करनी जरूरी है। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। उसके बाद बात करते हैं angle sum property of quadrilateral. तो इससे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि Quadrilateral होता क्या है। दरअसल कोई भी शेप जिसमें चार साइड्स होती हैं तो वो आपका Quadrilateral हो जाता है। ठीक है, और वहीं अगर हम इसकी बात करें angle sum property of quadrilateral, अगर हम इसे एंगल वन कह दें, इसे एंगल टू कह दें, इसे एंगल थ्री कह दें और इसे एंगल फोर कह देते हैं, तो इन चारों एंगल्स का सम जो होगा वो थ्री सिक्सटी डिग्री के इक्वल होगा।
Angle two plus angle three plus angle four 360 degree के इक्वल होगा। ये चीज आपको याद होनी जरूरी है। अब चलो यहाँ पर लिखा हुआ है parallelogram, तो parallelogram की भी कुछ चीजें हम बात कर लेते हैं। तो parallelogram में आपको ये चीज मालूम होनी चाहिए कि parallelogram की जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो पैरेलल एंड इक्वल होती हैं। ये चीज आपको याद रखनी है। जैसे मान लेते हैं ए बी सी डी, इसको नाम दे देते हैं, ठीक है। सो दो तीन चीजें आपको मालूम होनी चाहिए कि अपोजिट साइड्स जैसे पैरेलल होती हैं तो A B parallel C D होगी और A D parallel B C होगी। एक तो ये चीज हो गई। दूसरी चीज आपको याद रखनी है कि अपोजिट साइड्स इक्वल भी होती हैं, तो ए बी इक्वल टू कितना हो गया सी डी, क्योंकि ये अपोजिट साइड्स हैं, और ए डी इक्वल टू आपका हो गया बी सी, ये अपोजिट साइड्स। ओके, और एक पॉइंट और आपको याद रखना है कि जो अपोजिट एंगल्स होते हैं, जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें ये वन और ये थ्री, ये अपोजिट एंगल्स हैं, ठीक है, और टू और एंगल फोर ये अपोजिट एंगल्स हो गए। सो अपोजिट एंगल्स का सम जो होता है, लेकिन याद रखना किसमें, सिर्फ और सिर्फ parallelogram में जो सम होता है वो 180 डिग्री होगा। कितना होगा, 180 डिग्री, ठीक है, अपोजिट एंगल्स का सम, ये चीज आपको याद रखनी है। एंगल टू प्लस एंगल फोर जो है वो भी 180 डिग्री होगा। लेकिन ये वाली जो तीसरी प्रॉपर्टी है ये किसके लिए वैलिड होती है, ये सिर्फ और सिर्फ वैलिड है क्वाड्री parallelogram के लिए। चलो अब हम alternate angles की भी बात कर लेते हैं। तो जब हम alternate angles की बात कर रहे हैं तो आपको ये चीज मालूम होनी चाहिए कि आपकी जब भी पैरेलल लाइंस होंगी, जब भी पैरेलल लाइंस होंगी तो कुछ इस तरीके से अगर हम ये ड्रॉ करें, ठीक है, इनको नाम दे देते हैं ए बी और ये सी डी, तो ए बी और सी डी पैरेलल लाइंस हैं। सो इनके बीच में अगर हम देखें एंगल ये वाला, ये और ये एंगल, इस एंगल को और इस एंगल को हम alternate angles बोलते हैं। क्या बोलेंगे, alternate angles. अब अगर ये alternate angles parallel lines में होंगे तो ये इक्वल होंगे, ठीक है। सो पैरेलल लाइंस के alternate angles कैसे होंगे, इक्वल होंगे। ये चीज आपको याद रख लेनी है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन वन ये कह रहा है कि ratio between the angles of quadrilateral is four five four is to five is to seven is to eight, find the angles of quadrilateral. तो एक चीज याद रखो, जब भी आपके रेशियो के क्वेश्चंस आते हैं, मैंने पहले भी ये चीज समझाई है जब हम रेशियो वाला चैप्टर कर रहे थे, और अभी भी समझा रहा हूं कि जब भी रेशियो वाले क्वेश्चंस आएंगे तो आपको क्या करना है, कॉमन फैक्टर एक्स ले लेना है। क्या ले लेना है, कॉमन फैक्टर एक्स, ठीक है। जैसे ही आप कॉमन फैक्टर एक्स ले लेंगे तो जो एक एंगल आपका जैसे four is to five is to seven is to eight दिया हुआ है ना रेशियो, तो यहाँ पर आपका फर्स्ट एंगल मान क्या हो जाएगा आपका फोर एक्स, सेकंड एंगल आपका हो जाएगा फाइव एक्स, थर्ड एंगल हो जाएगा आपका seven x and fourth angle हो जाएगा, फोर्थ एंगल कितना हो जाएगा आपका एट एक्स, क्योंकि उसमें गिवन है ना रेशियो, बस आपको कॉमन फैक्टर एक्स लेके उनके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो चीज रहेगी। ओके, अब याद करो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि Quadrilateral के जो चारों एंगल का सम होता है वो one eight three sixty degree होता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं angle one plus angle two plus angle three plus angle four आपका थ्री सिक्सटी डिग्री के इक्वल है। अब यहाँ पर वन की वैल्यू देखें तो फोर एक्स है, टू की वैल्यू देखें तो फाइव एक्स है और थ्री की वैल्यू देखें तो सेवन एक्स है एंड फोर की वैल्यू देखें तो एट एक्स। आप इन्हें जो ज्वाइन ऐड कर दो तो कितना आ जाएगा देख लेते हैं, फोर प्लस फाइव नाइन, नौ सात सोलह, सोलह और आठ चौबीस एक्स, चौबीस एक्स आ गया थ्री सिक्सटी डिग्री। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो कोई बात नहीं, थ्री सिक्सटी और ये मल्टीप्लाई में था तो नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो बारह तीन छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, सो एक्स का वैल्यू आ गया आपका फिफ्टीन डिग्री। लेकिन आपको तो एंगल्स की वैल्यू निकालनी है, तो फर्स्ट एंगल कितना हो जाएगा पंद्रह, फोर इंटू एक्स कितना है पंद्रह, तो सिक्सटी डिग्री आ गया आपका। इसी तरीके से दूसरा एंगल कितना है फाइव एक्स है, सो फाइव इंटू पंद्रह, पंद्रह पचहत्तर। उसी के बाद सेवन एक्स की बात करें तो सेवन इंटू पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। और एट एक्स की बात करते हैं तो एट इंटू पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये आपके आंसर हैं क्वेश्चन नंबर वन के। तो अब सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब यहाँ अगर हम देखें two angles of a quadrilateral की वैल्यूज दी हैं, टू एंगल्स की वैल्यूज दी हुई है, मान लेते हैं हमारा, एंड दूसरा क्या दिया हुआ है, other two angles are in ratio three is to five, find the third and the fourth angle. ठीक है, तो सिंपल सा है, हम वही मैंने क्या कहा रेशियो लेना है तो आपको कॉमन फैक्टर लेना पड़ेगा, गिवन है तो कॉमन फैक्टर हमारा कितना हो गया एक्स, ठीक है। अब जैसे ही ये एक्स आया है आपको क्या करना है, सिंपल सी चीज है। सो आपका फर्स्ट एंगल मान कितना हो गया आपका थ्री एक्स, सेकेंड एंगल कितना हो गया फाइव एक्स, और एंगल थ्री तो दिया ही हुआ है सेवेंटी फोर, और एक दूसरा एंगल दिया है कितना आपको 166। आसान है, कितना हो गया 4 इज इक्वल टू 166। ठीक है, सो फिर से हम angle sum property use करेंगे तो क्या आएगा, angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4 कितना होगा 360 डिग्री के इक्वल। तो वैल्यूज डालो, three x plus five x plus seventy four plus one sixty six equal to three sixty. ये हो गया। अब सॉल्व करो, पाँच और तीन आठ एक्स होता है और इसको सॉल्व करेंगे छः और चार दस, सात छः तेरह और एक चौदह, वन और एक सौ चालीस, ये हो गया तीन सौ साठ। तो आठ एक्स कितना हो गया, उधर लेके जाओ तीन सौ साठ, ये प्लस में था तो दूसरी साइड जाके माइनस हो जाएगा, करो कितना आएगा एक सौ बीस। एक्स कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिवाइड बाई आठ, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, यानी कि यहाँ पर भी एक्स आपका पंद्रह आ गया। ठीक है, सो इस तरीके से आपका फर्स्ट एंगल कितना आ गया थ्री इंटू पंद्रह दैट इज फोर्टी फाइव, और सेकेंड एंगल कितना हो गया पाँच इंटू पंद्रह बना पचहत्तर, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। Two angles of a quadrilateral measure 63 and आपका जो है 157, दो एंगल्स दिए हैं, other two angles are equal, तो सिंपल सी चीज है, दोनों इक्वल हैं तो वो हम मान लेते हैं एक्स। ठीक है, so find measure of each equal angle, so यानी कि एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो हम मान लेते हैं हमारा एंगल वन आपका एक्स हो गया, एंगल टू भी एक्स हो गया, एंगल थ्री की बात करें 63 है, एंगल फोर की बात करें एक सौ सत्तावन डिग्री है। सो, फिर से वही angle sum property, क्या होता है इनका सम, इनका सम जो होता है आपका 360 डिग्री के इक्वल होता है, तो हमने यहाँ लिख दिया। वैल्यूज डालो, x plus x plus sixty three plus one fifty seven equal to तीन सौ साठ। सॉल्व करो, टू एक्स सात तीन दस, छः पाँच ग्यारह और एक बारह, एक और एक दो सौ बीस आ गया। चलो x is equal to कितना हो जाएगा, ये प्लस में था तो उधर जाके माइनस में हो जाएगा, तीन सौ साठ माइनस दो सौ बीस डिवाइडेड बाई आपका टू, टू क्योंकि यहाँ ये मल्टीप्लाई में था तो नीचे आके डिवाइड, जीरो छः में से चार गई दो, तीन में से दो गई एक सौ चालीस, यानी कि सेवेंटी डिग्री, यानी कि जो x आएगा एंगल वन और एंगल टू आपका है सेवेंटी डिग्री। क्वेश्चन फोर की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन फोर में देखें अगर that in a parallelogram, parallelogram दिया है तो पहले ड्रॉ कर लेते हैं हम parallelogram. ये चलो ये parallelogram हो गया।
साइड्स दे रखी हैं आपकी ए बी सी डी, ठीक है। Find the length of each side of a parallelogram. आपको हर एक साइड की जो है वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर जो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अगर कोई parallelogram होता है तो उसकी जो अपोजिट साइड्स होंगी वो इक्वल होंगी। अगर हम देखें यहाँ ए बी की अपोजिट साइड कौन सी है, ए बी ए रहा, तो ए बी की अपोजिट साइड सी डी है, तो सी डी के साथ इसको इक्वल करना पड़ेगा। सो, क्योंकि ये parallelogram है, so A B equal to C D. तो वैल्यूज रखो, फाइव एक्स माइनस फोर किसके इक्वल हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस सिक्स के। अब बस रीअरेंज करो क्योंकि हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x का वेरिएबल x की तरफ और बाकी दूसरी तरफ, तो ये प्लस में उधर जाके माइनस हो जाएगा, five x minus three x is equal to six plus four, so ten हो गया टू एक्स, तो x कितना हो गया आपका फाइव। ठीक है, अब x की वैल्यू फाइव आई है, आपको ए बी की भी तो वैल्यू निकालनी है ना, तो बस ए बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए बी आपको पता है कितना है, फाइव एक्स माइनस फोर है, सो फाइव की एक्स की जगह फाइव रखो, तो फाइव फाइव ज़ा twenty five minus four twenty one, so A B आपका ट्वेंटी वन आया, तो सी डी भी ट्वेंटी वन होगा। ठीक है, क्योंकि ये parallelogram है। अब चलो दूसरा पार्ट, आप दूसरी साइड्स भी निकालनी है हमें, तो यहाँ ए डी दिया हुआ है, आपको क्या दिया है, ए डी। चल कोई बात नहीं, हम ए डी की बात कर लेते हैं। तो ए डी और बी सी आपकी इक्वल होंगी क्योंकि ये तो है तो parallelogram ही। सो ए डी यहाँ पर वैल्यूज रखते हैं हम, two y plus three equal to three y minus five. ठीक है, रीअरेंज करते हैं, so three y minus two y हो जाएगा इक्वल टू, ये उधर गया three plus five eight, okay, तो eight y is equal to eight आ गया। वाई की वैल्यू तो एट आ गई, लेकिन हमें निकालनी है ए डी और बी सी की, तो ए डी दिया हुआ है हमें कितना है, टू वाई प्लस थ्री, ये ए डी का वैल्यू दिया हुआ है। वैल्यू पुट करो, two into eight plus three, आठ दूनी सोलह प्लस तीन उन्नीस, यानी कि ये जो है नाइनटीन है, ये भी नाइनटीन आएगी।